तो आज हम जा रहे हैं और मखाना और परवल की सब्ज़ी बनाने। मखाना परवल की सब्ज़ी बनाने के लिए परवल को हम धुल लिए थे और परवल को हम इस तरीके से हल्का हल्का सा छिलका उतार दे रहे हैं। छिलका उतर जाता है तो थोड़ा अच्छा रहता है, इसे केमिकल भी निकल जाती है और फिर बनाने में भी कलर अच्छा आता है। बाज़ार का सब्ज़ी है तो ऐसे ही इसको छिलके को हल्का हल्का चाकू के सहारे से ऐसे चाकू पकड़ करके और इस तरीके से उतार देना छिलका। तो इसी तरीके से हम सारे परवल का छिलका हटा दिए हैं। अब हम इसको धुल लेते हैं, धुल करके फिर काट रहे हैं। तरीके से सुखा दे रहे हैं। इसमें पानी लगा है ना, हम धुले हैं तो पानी लगा हुआ है, सूख जाएगा तो अच्छा रहेगा। इसको जैसे तड़का देने में इसमें कढ़ाई में तेल छटकता नहीं है। तो हम परवल को इस तरीके से पूरी पानी को सुखा दे रहे हैं और फिर हम काट रहे हैं। ये पानी सूख गया है। इसको छिलका उतारने से पानी उसमें हल्का हल्का रह जाता है। तो परवल भी काटना है तो ऐसे करके काटना है, चार हिस्से में ऐसे हम काट ले रहे हैं परवल। ऐसे परवल हम पूरे परवल को काट ले रहे हैं। और हम परवल के साथ मखाना बनाने के लिए ऐसे ही मखाने को हम ड्राई भून लेते हैं। ऐसे हल्का सा भून लेंगे तो इससे जो है कि सब्जी अच्छा बनता है। तो हम इस तरीके से भून ले रहे हैं चला चला करके मखाने को। करीब तीन चार मिनट लगेगा ऐसे भूनने में। ऐसे ही सूखा ही भूनना है, एकदम ड्राई भूनना, तेल और नहीं डालना इसमें। तो मखाना भुना गया है। मखाना हमेशा ऐसे भुनने में पता चलता है कुरकुरा सा हो जाता है, इस तरह टूट भी जाता है। तो मखाना भुना गया है। अब हम मखाना को निकाल ले रहे हैं प्लेट में और हम इसी कढ़ाई में तेल डाल दे रहे हैं। तेल डाल करके मैं इसी कढ़ाई में तेल डाल दे रही हूँ। थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डाले हैं तेल को। तेल गरम हो जा रहा है, बहुत ज़्यादा भी नहीं डाले हैं, मीडियम में डाले हैं। तेल गरम हो जा रहा है तो इसी में हम परवल को फ्राई कर ले रहे हैं। अब हम तेल में परवल डाल दे रहे हैं। इस तरीके से परवल को हम फ्राई कर लेंगे।
इसको ढक दे रहे हैं दो मिनट के लिए इस तरीके से। जो इसमें से तेल हल्का हल्का छटक रहा है तो हल्का सा धीमा हो जाएगा तब हम खोलते हैं। परवल देखिए इस तरीके से लाल करना है। हल्का सा ये कलर चेंज हो गया है। अभी थोड़ा सा और हम फ्राई करेंगे इसको। थोड़ा फ्राई होता है तो मखाने के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो परवल को हम इस तरीके से फ्राई कर दिए हैं और इसको हम प्लेट में निकाल ले रहे हैं। देखिए कितना अच्छा फ्राई हो गया है परवल। ऐसे पूरे परवल को हम निकाल ले रहे हैं। परवल निकाल लिए हैं। अब इसी तेल में हम डालेंगे तेज पत्ता। इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी जीरा। दो हम मीडियम साइज़ का प्याज काट के रख लिए थे और इसमें तेज़पत्ता लाल हो चुका है, हम इसमें डाल दे रहे हैं। प्याज को हम हल्का ब्राउन कलर करने तक को भून ले रहे हैं। जब तक प्याज भुना रहा है, तब तक हम इधर पेस्ट बना ले रहे हैं। इसमें हम करीब आठ दस कली लहसुन छोटा बड़ा मिला करके है, इसको मिक्सर के जार में डाल दे रहे हैं और ये हम मीडियम साइज़ का प्याज डाल दे रहे हैं मिक्सर में और हम एक इंच करीब अदरक डाल दे रहे हैं इसमें काट करके और इसमें हम चार हरी मिर्च डाल दे रहे हैं और हम इसका पेस्ट बना ले रहे हैं। प्याज ब्राउन कलर का हो चुका है। अब इसमें हम जो पेस्ट बना के रखे थे, उसको डाल दे रहे हैं। इसको भी हम इसी के साथ भून ले रहे हैं प्याज के साथ। इसको चला करके हम भून ले रहे हैं। दो मीडियम साइज़ टमाटर काट के रखे थे, हम उसको भी इसी में डाल दे रहे हैं। और इसमें हम हल्दी डाल दे रहे हैं, हल्दी। अब हम इसमें हल्दी डाल दे रहे हैं, आधा चम्मच करीब। अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी। और इसमें हम धनिया की पाउडर एक चम्मच डाल दे रहे हैं।
गरम मसाला है, एक चम्मच करीब। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, एक चम्मच करीब। और हम किचन किंग मसाला थोड़ा डाल देते हैं तो किचन किंग मसाले से थोड़ा सा और अच्छा टेस्ट आ जाता है। और हम इसको अच्छे से चला करके भून ले रहे हैं। अच्छे से चला करके मिक्स करके दो तीन मिनट हम ढक करके इसको मसाला पका ले रहे हैं। इसमें हम दो चम्मच दही डाल दे रहे हैं। दही से इसमें कलर और टेस्ट दोनों बिल्कुल अलग आता है। बिल्कुल होटल जैसे इसमें टेस्ट थोड़ा बदल जाता है। तो देखिए कलर भी इसका चेंज हो गया। अब हम इसको जब तक भूनेंगे, जब तक कि इसमें से तेल मसाला को छोड़ नहीं देगा। धीमे धीमे आँच पे हम इसको भूनेंगे। इसमें हम पाँच छः काजू रखे थे, इसको अलग अलग कर दिए थे काजू को, ऐसे निकाल दिए थे। अब हम इसको भी इसी में डाल दे रहे हैं। और हम इसी में परवल जो फ्राई करके रखे थे वो भी डाल दे रहे हैं। और मखाना भी है, उसको भी हम डाल दे रहे हैं। और एक साथ में हम अच्छे से इसको मिक्स कर ले रहे हैं। तो ऐसे चला करके हम मिक्स कर लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे हल्का सा पानी ग्रेवी लगाने के लिए। बिना ग्रेवी का ये अच्छा ही नहीं लगेगा, थोड़ा सा ग्रेवी ज़रूर लगाना पड़ेगा। तो हम इसमें डाल रहे हैं पानी। अपने हिसाब से आप ग्रेवी लगाइए, जैसा आपको लगाना है। तो हम इसमें पानी डाल दिए हैं और पानी के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। बिल्कुल एकदम अलग सब्ज़ी बना है, बना करके खा करके आप लोग एक बार बताइएगा ज़रूर। थोड़ी सी पानी और डाल दे रहे हैं, पानी थोड़ा कम लग रहा है, पानी थोड़ा और डाल दे रहे हैं। और इसको हम ढक दे रहे हैं, ढक्कन लगा दे रहे हैं। जब ये खौल जाएगा तो इसको ढक्कन हटा करके पाँच छः मिनट हम धीमे आंच पे पकाएँगे। तो सब्जी बनके तैयार हो गया है। सब्जी बहुत अच्छा बना है, बिल्कुल एकदम हलवाई जैसे सब्जी है। और हम इसमें धनिया की पत्ती डाल दे रहे हैं काट करके और इसको भी अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। सब्जी बन गया है। देखिए एकदम गाढ़ा ग्रेवी भी हुआ है और बहुत अच्छा सब्जी बना है। देखिए आप लोग बनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा परवल और मखाने की सब्जी कैसी बनी है, ज़रूर बताइएगा आप लोग। सब्जी बनके तैयार हो गई है।